हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सनातन और आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं जितना भी हमारा एयर कंडीशन एंड रेफ्रिजरेशन में Compressor होता है, जिस तरह one three, one eight, one by six, one ton AC, two ton AC, जितना भी Compressor होता है वो सारा Compressor में कितना साइज का और कितना लेंथ का कैपिलरी लगता है ये आज जानने वाले हैं। और ऑल टाइप जितना भी Compressor है सब Compressor में कौन सा कैपेसिटर यूज़ होता है और इस Compressor कितना एम्पियर में चलता है और इस Compressor का वाट कितना है, ये सारी जानकारी हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। देखो, ये है हमारा वन एट का Compressor जो सिंगल डोर होता है। इस सिंगल डोर में हमारा इस Compressor यूज़ होता है। इस Compressor में कैपिलरी का साइज रहेगा zero point zero two eight diameter और नाइन फीट का, ठीक है। और इस Compressor में ऑयल रहेगा दो सौ एम एल का, दो सौ एम एल का ऑयल रहेगा। और इस और इस सिंगल डोर फ्रिज में रनिंग कैपेसिटर रहेगा सिक्स एम एफ डी का और हमारा इस फ्रिज में एम्पियर रहेगा zero point seven zero ampere. और इस Compressor में, इस Compressor में वाट नाइन्टी फाइव का वाट रहेगा, ठीक है। फ्रेंड्स, ये हमारा वन सिक्स का Compressor जो डबल डोर फ्रिज में यूज़ होता है, ठीक है। इसका capillary size रहेगा zero point zero three one diameter और नाइन फीट का रहेगा, ठीक है। और इसका जो ऑयल होता है इस Compressor में वन थर्टी फोर ए का, इसका ऑयल टू फिफ्टी एम एल तक आएगा, ठीक है, टू फिफ्टी एम एल से हो जाएगा। और इस डबल डोर फ्रिज में कैपेसिटर का कैपेसिटर रहेगा सिक्स एम एफ डी का कैपेसिटर रहेगा। और इस डबल डोर फ्रिज में एम्पियर हमारा वन एम्पियर के आसपास में रहेगा, ठीक है। और यहाँ, यहाँ इसमें वन ट्वेंटी वाट का Compressor होगा। सो फ्रेंड्स, हमारा जो वन थ्री का Compressor है जो डीप फ्रिज में यूज़ होता है, इसका capillary size रहेगा zero point zero four zero diameter और नाइन फीट का कैपिलरी ये, ये जो डीप फ्रिज है इस डीप फ्रिज में यूज़ होगा। और इसका ऑयल चार्जिंग के लिए हमारा ऑयल थ्री फिफ्टी एम एल और तीन सौ पचास एम एल तक आएगा, ठीक है। और यहाँ पे ये जो Compressor है इस Compressor में कैपेसिटर हमारा चालीस बाई साठ M F D starting capacitor के लिए और रनिंग कैपेसिटर दस एम एफ डी का, ठीक है। और इस फ्रिज में एम्पियर रहेगा हमारा टू पॉइंट फाइव तक, ठीक है।
देखो ये है वन टन एसी का Compressor, ठीक है। इस Compressor में वाटेज रहेगा हज़ार वाट का Compressor होता है, ठीक है। और इस Compressor में कैपुलरी रहता है सिंगल कैपुलरी 0.055 डायमीटर और 32 इंच का कैपुलरी होता है। इस Compressor में कैपेसिटर रहेगा रनिंग कैपेसिटर 36 एमएफडी और और एम्पियर रहता है हमारा वन टन एसी में चार से पाँच एम्पियर में यह Compressor चलता है। और इस Compressor में ऑयल चार्जिंग के लिए हमारा 500 ml का ऑयल लगता है, ठीक है। फ्रेंड्स ये है हमारा 1.5 टन का एसी है, ठीक है। 1.5 टन एसी का Compressor है। इस Compressor में वाटेज रहता है 1500 वाट का ये चलता है। और इस Compressor में, इस एसी में capillary size रहता है 0.060 डायमीटर और 27 इंच का डबल कैपुलरी होता है, ठीक है। और इस एसी में कैपेसिटर रहता है 45 एमएफडी का कैपेसिटर और 6 एम्पियर तक ये चलता है। और इस Compressor में ऑयल चार्जिंग के लिए 500 ml का ऑयल चार्ज होता है। देखो यह है हमारा दो टन एसी का Compressor. इस Compressor हमारा 2000 वाट में चलता है और इस एसी में capillary size होता है 0.064 डायमीटर और 28 इंच का होता है डबल कैपुलरी, ठीक है। और इस दो टन एसी में कैपेसिटर रहता है 60 एमएफडी का रनिंग कैपेसिटर और 8 एम्पियर में ये Compressor चलता है। और इस Compressor में ऑयल चार्जिंग के लिए ऑयल हमारा 600 ml तक ऑयल रहता है इस Compressor में, ठीक है।